हाई एवरीवन वेलकम बैक टो मैं चैनल सो कैसे हो आप सभी लोग आप सभी अच्छे होंगे सो फ्रंस आज मैं आप लोगों के साथ ये ब्राउन आइस भी थे रेड लिप्स मेकप लुक शेयर कर रही हूँ इस्पेसली मैंने इस मेकप लुक को बिगनस के लिए क्रियेट किया है विकाज उनको मेकप करने में थोड़ी से प्रॉब्रम जाती है सो अगर आप जाना चाते हो कि मैंने इस मेकप लुक को कैसे क्रियेट किया है सो प्लीज वीडियो के इन तक मेरे साथ बने रहे है चैनल पर लुँ है तो मेक शूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल बटन को हिट कर दीजेगा सारे प्रोड़क्त की देल आपको डिस्क्रिशन बॉक्स में मिल जाएगी तो आप वहां जाके इसको चेक कर सकते हैं तो चलिए अपने वीडियो को हम स्टाट करते हैं सो फ्रेंट्स मैंने अपने फेस को अच्छे से मोश्राज कर लिया है तो अब मैं यहाँ पे अपने फेस पे प्राइमर अपलाई कर रही हूँ मैंने यहाँ पे एन बाई वे का प्राइमर लिया है और इसे मैं अच्छे से अपने फेस पे अपलाई कर लोंगी प्राइमर हमारे जो भी ओपन स्पोर होते हैं उनको ब्लोर आउट कर देता है और हमारे बेज को स्मूध बना देता है अगर आपके पास प्राइमर नहीं है तो आप एलोवेरा जल को भी एज़े प्राइमर की तरह यूज कर सकते हो इसके बाद मैं फाउंडेशन ले रही हूं तो मैं अपना फेब्रेट फाउंडेशन प्राइब करना चाहिए यह और इसको अपने प्राइब कर रही है जैसे कि अपने आइस के नीचे ब्रीज अफ नोज पे थोड़ा से मैं अपने फोरेट पर लगाऊंगी और कंसीलर को मैं पूरी आइल डिट पे भी अप्लाई करूंगी ताकि पूरी आइस का जो लुक है वह इवन हो जाए और जा मैं आइशेड़ अप्लाई करूं तो उनकी कलर्स अच्छे से पॉप अप होके उभर के आए तो मैं इसको अच्छे से अप्लाई कर ले रही हूं और इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूं ब्लेंडिंग के लिए मैंने वही ब्लेंड लिया है ज शेट कर लूँगी इसके बाद मैंने यहाँ पे एशेफर का ब्लेशर कंटोर एंड हाइलाइटर पैलेट लिया बहुत चोटू मोटू सा यह पैलेट है और मल्टी परपस यूज के लिए तो इसमें से कंटोरिंग उसे लेके मैं अपने फेस को थोड़ा सा कंटोर कर रही हू अगर आप कंटोरिंग नहीं करना पसंद करते तो आप इसको टोटली स्किप कर सकते हो इसके बाद इसी पैलेट से ही जो ब्लेशर है उसे मैं लेके अपने चिक्स पे अच्छे से स्माइल करते हूँ अपलाई कर लूँगी जो भी एक्षा प्रोड़क्ट होते है ना फ्रे चाहतो ब्रो परमेड या कोई भी ब्रो पैंसिल भी ले सकते हो इसके बाद इसी तरह से मैं अपने दोनों ब्रो को फिल कर लूँगी अब आती आई मेकप की बारी तो मैंने यहां पर एक काजल लिया है और इसको मैं अपने अपर लेसेस पर अपलाई कर रही हूँ जैसे कि मैं अच्छे से ब्लेंड करूंगी इसके बाद मैंने यहां पर एक ब्राउन आईशेडो ले लिया है और इसको एक फ्लफी ब्रस के हिल्प से पूरी आई लिट में इसको अच्छे से अपलाई करूंगी दिरे-दिरे अपलाई कर रही हूँ एक साथ ज्यादा कलर नहीं ले कि तब तक जब तक क की सारे कलर आपस में अच्छे से ब्लेंड ना हो जांगी और उसी प्रसे अपने लोवालैस को भी अच्छे से स्ब्लेड कर ले रही हूं अब बारी typ मशकारे की तुम्हें यहां पे मेबलिन का क्लोस्रम मशकारा लेरी वह और इसकी लग भढ़ दो 4 च अप्लाई करेंगे अगर आप फॉल्स अप्लाई नहीं करना चाहते तो आप तीन से चार कोट अप्लाई कीजिए तो मैंने यहां पर फॉल्स अप्लाई कर लिया और मेरा यहां पर आई लूक कंप्लीट है इसके बाद मैं थोड़ास अपने ब्रोबोन को और अपने आइस के इनर कोनों को भी हाइलाट कर रही हूं ताकि हमारी आइस थोड़ी उगरी हुई और बड़ी नेजर आए इसके बाद मैं यहां पर शुष बीटी का बेक्ट हाइलाटर पैलाटर की बहुत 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 अच्छा पैलाटर फ्रेंड यह तो इसमें जो हालाटिंग शेड है उसको लेंगे मैं अपने फेस को अच्छे से हाइलाट कर ले हूं जैसे अपने चिकबॉनस को ब्रीज of one an wish को थोड़ा सा कुपविट Dwee को चिन को ने थोड़ा सा अपने लिप्स पे अप्लाई कर ले रही हूं बहुत प्यार रेड़ शेड है तो मैं अपने ड्रेस के अक्रोडिंग में इसको अप्लाई कर लिया है और यहां पे मेरा मेकप लुक डन है आप लोगों को यह सिंपल सा एजी पीजी सा मेकप लुक अच्छा लगा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करना ना भूले अपने फैमिली और फ्रेंग्स आप शेर भी कर सकते हो चैनल पे नहीं हो ना तो मेक शेर मेरे चैनल को सब्सकाइब कर लिजेगा और बिल बटन क कर लिजेगा मिलते हूं मैं आप सबको अपने नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए तब तक के लिए लब यू बाइबाइब